इस तरह का एक क्वेश्चन हम पहले भी सॉल्व कर चुके हैं और उसमें भी मैंने आपको बताया था कि ऐसे क्वेश्चंस को हम दो डिफरेंट मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। तो हम इस क्वेश्चन में भी दोनों मेथड से इसको सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन क्या कहता है, find the twentieth term from the last term of the AP, और ये हमें एक AP गिवन है जिसकी फर्स्ट टर्म है थ्री और कॉमन डिफरेंस एट में से थ्री को माइनस करूं तो फाइव इसका कॉमन डिफरेंस है। वो कह रहा है कि इसकी ट्वेंटियथ टर्म फाइंड आउट करो, लेकिन आगे से नहीं, पिछली साइड से, ठीक है। तो इधर से मुझे इसकी ट्वेंटियथ टर्म को फाइंड आउट करना है। देखो एक तरीका तो ये है कि मैं क्या करता हूँ, मैं इस सीरीज़ को उल्टा लिख देता हूँ रिवर्स करके, 253 एंड then 13 फिर 8 और फिर 3। तो अब अगर आप देखो तो ये भी तो एक AP सीरीज़ है, राइट। कैसे AP सीरीज़ है, 8 में से 13 को माइनस करो तो कितना मिलेगा, माइनस फाइव। थ्री में से 8 को माइनस करो तो कितना मिलेगा, माइनस फाइव, राइट। तो इस सीरीज़ को मैंने रिवर्स करके जब यहाँ पे लिख दिया तो d जो है वो यहाँ 5 था, तो इस केस में माइनस फाइव हो गया। ये इंक्रीजिंग थी और ये डिक्रीजिंग हो गई, ठीक है। अब मुझे ट्वेंटियथ टर्म फाइंड आउट करनी है, लेकिन इस साइड से करनी थी, ठीक है। इस सीरीज़ के लिए पिछली साइड से मुझे ट्वेंटियथ टर्म फाइंड आउट करनी है। तो जब मैंने इसको रिवर्स करके लिख दिया ऐसे, तो इसका मतलब मुझे इस साइड से ट्वेंटियथ टर्म फाइंड आउट करनी। तो यानी कि इस AP सीरीज़ की अगर मैं ट्वेंटियथ टर्म फाइंड आउट कर लूँ तो वो इस सीरीज़ की पिछली साइड से ट्वेंटियथ टर्म होगी, दैट्स इट, राइट. तो मैं इसको क्या लिखूंगा, AP सीरीज़ मुझे क्या गिवन है, three eight thirteen and so on up to two fifty three। तो इसकी रिवर्स AP क्या हो जाएगी, हो जाएगी two fifty three and so on then thirteen eight and three। तो जस्ट इसको उल्टा करके लिख देना और कुछ नहीं करना। और अब इस सीरीज़ के लिए ए कितना है, 253, कॉमन डिफरेंस d कितना है, किसी भी टर्म में से पिछली टर्म को माइनस कर दो तो 8 माइनस थर्टीन यानी कि माइनस फाइव। और अब मैं इसकी ट्वेंटियथ टर्म फाइंड आउट करूं अगर, राइट, ट्वेंटियथ टर्म इस सीरीज़ की फाइंड आउट करूं तो वो हो जाएगी a प्लस नाइनटीन डी। तो मैं डायरेक्ट ही फार्मूला यूज़ कर रहा हूँ, आप इसको भी यूज़ कर सकते हो एन की वैल्यू 20 डाल के, लेकिन अब तक आपको याद हो चुके होंगे, ठीक है। ए कितना है, 253 प्लस 19 और डी कितना है, माइनस फाइव। तो ये हो गया 253 minus ninety five which is equal to one fifty eight is the answer. तो इसका मतलब इस सीरीज़ की twentieth term from the end is 158। तो ये हो गया पहला मेथड। अब हम इसको दूसरे मेथड से सॉल्व करते हैं।
अब देखो सेकंड मेथड से इसको सॉल्व करने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। वैसे मैं इसको पहले भी एक वीडियो में बता चुका हूँ, पर एक बार फिर हम इसको समझ लेते हैं। देखो मान लो मेरे पास ये 11 टर्म्स हैं, ठीक है, ऐसे ही जस्ट मैंने रैंडमली 11 लिख दी, आप चाहे 12 ले लो, 13, 14, 15, कितनी भी टर्म्स ले लो, ठीक है। और मुझे इसकी पिछली साइड से मान लो फोर्थ टर्म चाहिए, पिछली साइड से फोर्थ टर्म, तो वो कौन सी होगी, 1 2 3 4, ये वाली टर्म हो गई, right, A eight, right, A eight हो गई। अब इसमें क्या होता है कि बच्चे क्या गलती करते हैं कि इस तरफ से जो चौथी टर्म है वो इस तरफ से कौन सी टर्म बनेगी, वो क्या करते हैं कि वो 11 माइनस 4 ये निकाल लेते हैं और वो निकलता है 7, और वो इस टर्म को यूज़ कर लेते हैं, जबकि ये टर्म वो नहीं होती, ये एक्चुअली सेवन्थ टर्म है और ये इस तरफ से हमें जो टर्म चाहिए, जो पीछे से फोर्थ टर्म है वो इस साइड से एट्थ टर्म बनती है, ठीक है, वो फ्रंट से एट्थ टर्म बनती है, राइट। तो हमें एक्चुअली करना होता है 11 माइनस 4 प्लस 1, ओके, तो मुझे इसकी एट्थ टर्म मिलेगी फ्रॉम फ्रंट, राइट। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, हमें एक्चुअली क्या करना है इस मेथड में, अगर मुझे ये पता चल जाए कि इस सीरीज़ में टोटल टर्म्स कितनी हैं, अगर मुझे ये पता चल जाए कि 253 कौन सी टर्म है, ये थर्टीएथ टर्म है, फिफ्टियथ टर्म है, हंड्रेड्थ टर्म है, अगर मुझे ये पता चल जाए, ऐसे ही जस्ट मैं ऐसे ही मान लेता हूँ, मान लो ये फिफ्टियथ टर्म है, ऐसे ही मान लेते हैं कि इसमें टोटल 50 टर्म्स हैं, ठीक है, तो 50 टर्म्स हैं, तो पीछे से मुझे ट्वेंटियथ अगर चाहिए हो तो वो आगे से कौन सी हो जाएगी, 50 माइनस ट्वेंटी प्लस वन। तो ये प्लस वन बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने यहाँ समझाया कि 11 टर्म्स में से अगर मुझे चौथी टर्म फाइंड आउट करनी हो पीछे से तो 11 माइनस फोर प्लस वन हो जाती है फ्रंट साइड से। तो अब मैं सबसे पहले ये फाइंड आउट करता हूँ कि 253 कौन सी टर्म है, राइट। अब इस सीरीज़ में ए कितना है, ए है 3 और डी कितना है 8 माइनस थ्री यानी कि 5, और इसकी लास्ट टर्म उसको एल भी लिख देते हैं और ए एन भी लिख देते हैं, वो है 253। तो अब मैं यही फॉर्मूला यूज़ करूँगा, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि L is equal to A plus N minus one into D, L लिख लो या इसको ए एन लिख लो। अब यहाँ पे मुझे पता है कि ये लास्ट टर्म है तो इसलिए हमने एल लिख लिया इसको, ठीक है, अदरवाइज ए एन भी लिख सकते हो। तो ये कितनी हो गई, 253 इज इक्वल टू ए है 3 प्लस एन माइनस वन, क्योंकि एन मुझे फाइंड आउट करना है, और डी कितना है, डी है 5। तो ये इधर जाके इसमें से माइनस होके हो जाएगा 250 is equal to N minus one into five. तो एन माइनस वन कितना हो गया, two fifty by five is fifty, तो यहाँ से एन मेरा कितना आ गया, 51। तो टोटल 51 टर्म्स हैं, ये फिफ्टी फर्स्ट टर्म है तो टोटल भी 51 टर्म्स हो गई, ठीक है। सो, अब हमें पिछली साइड से ट्वेंटियथ टर्म जो फाइंड आउट करनी है वो अगली साइड से कौन सी टर्म होगी। Now twentieth term from the end.
is equal to 51 minus 20 plus 1 which is equal to, ये कौन सी हो जाएगी, thirty second term from the beginning, right. तो मुझे thirty second term find out करनी है इस सीरीज़ की इस साइड से, अगर मैं इसको फ्रंट साइड से फाइंड आउट करने की कोशिश करूं, राइट। तो अब सिंपल सी बात है कि मुझे अब ए थर्टी टू फाइंड आउट करना है और ए थर्टी टू हो जाएगा A plus thirty one D which is equal to A कितना है, ए है three plus thirty one into D कितना है, डी है फाइव, तो ये हो जाएगा three plus five one fifty five which is equal to one fifty eight is the answer. तो इस साइड से भी मैंने फिर से वही टर्म ढूंढ ली, राइट। देखो इसमें एक चीज़ याद रखना कि ये जो ए एन है, जब भी हम nth term find out करते हैं ना, ये फॉर्मूला लगा के, ये फॉर्मूला लगा के, या यूँ कह लो कि ये वाला फॉर्मूला लगा के हम जब भी कोई एक टर्म फाइंड आउट करते हैं तो वो टर्म अगली साइड से होती है। इस साइड से हम फाइंड आउट करते हैं कि ये 10th term है, ट्वेल्थ टर्म है, फिफ्टींथ टर्म है, यहाँ से होती है, ना कि पिछली साइड से। Okay, so that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.